अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel nandedwali foodstory। तो कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? आज मैं जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो Gym जाने वाले और जो लोग diet पर है उनके लिए बेस्ट है, प्रोटीन से भरपूर है, क्योंकि ये है soya chunks के kabab. ठीक है, जो लोग diet कर रहे हैं तो उनके लिए तो ये वरदान है और मतलब ये साथ में टेस्टी भी है और healthy भी है, बिल्कुल लेस Oil में बना हुआ है। तो इस सबसे पहले आप लोग मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने soya chunks को उबाल लिया है। soya chunks को उबालने के बाद ये अपने सा-, साइज़ में डबल हो जाते हैं। इस तरह से हम सारा पानी निचोड़ लेंगे और एक मिक्सी जार में soya chunks को डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा hara dhaniya और इसमें मैंने धनिया के जो डंठल होते हैं वो भी रखे हैं और दो हरी मिर्च डालेंगे हम इसके अंदर और थोड़ा सा मैंने प्याज डाला है इसमें, आधा प्याज है ये, मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है। थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, ये हाफ टेबल स्पून डाला है मैंने। और थोड़ा सा लेमन जूस डालेंगे साथ में हम, ये आधे नींबू का रस है। और इसे डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सा red chilli powder एक टीस्पून, थोड़ा सा zeera powder, थोड़ा सा garam masala और साथ में डालेंगे थोड़ा सा हम chat masala और dhaniya powder. और साथ में हम डालेंगे एक टीस्पून के करीब soya sauce और मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच besan। Besan जो है ये हमारे kabab में बाइंडिंग का काम करेगा और इसको हम पीस लेंगे। और पीसने के बाद ये देखिए हमारा soya chunks का कीमा तैयार है। ठीक है, अब इसको मैं एक बाउल में निकाल लूँगी अच्छे से। और निकालने के बाद अब हम बनाएंगे इसके kabab. तो सबसे पहले आप लोग क्या फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा मसाला डाला है, kitchen King masala। आप चाहो तो अवॉइड कर सकते हो, ये टोटली ऑप्शनल है। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद अपनी हथेलियों पर थोड़ा सा Oil लगाएंगे, Oil से ग्रीस करेंगे और आप जैसा चाहे वैसा शेप kabab का दे सकते हो। यहाँ पर मैं नॉर्मल kabab जो शामी होता है, शामी kabab, उस टाइप से मैं इसको शेप दे रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से शेप देना है और इसे मैं एक प्लेट में साइड पे रख दूँगी। और हाँ, ये देखिए हमारा बैच बिल्कुल रेडी है kabab का। तो यहाँ पर मैंने एक पैन को, एक तवे को गर्म किया है और मैं इसको बिल्कुल हल्के तेल में फ्राई कर रही हूँ। मैंने बिल्कुल कम तेल डाला हुआ है तवे पर।
अभी इन सब कबाबों को हम तवे पर रख कर सेक लेंगे दोनों साइड से अच्छे से। और इस पलटते टाइम ध्यान रखें बिल्कुल अच्छे और धीरे धीरे हाथ से पलटे, क्योंकि अगर आप पलटने जाएंगे तो ये टूट जाएंगे। तो इसे पहले एक साइड से अच्छे से सिकने दें और फ्लेम को रखें बिल्कुल स्लो। और ऊपर से मैं थोड़ा-थोड़ा सा Oil डाल रही हूँ इन kabab पर ताकि ये अच्छे से पके, अंदर से कच्चे ना रहें। आप चाहो तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हो, बट ये मैंने healthy डिश बनाने की कोशिश की है। तो बस हमारे ये kabab बिल्कुल रेडी हैं। तो आप भी इसे ज़रूर अपने घर पर बनाएं और जो लोग diet पर है इसको ज़रूर ट्राई करें। ये बिल्कुल टेस्टी और healthy है और कोई इसे खाने के बाद पता बिल्कुल नहीं लगा सकता कि ये आ, soya chunks से बने हैं। खाने में इनका टेस्ट बिल्कुल Mutton जैसा लगता है, ठीक है। और जो नॉन वेजिटेरियन है उनके उनको भी आप बनाकर खिलाएं, वो बिल्कुल नहीं पहचान पाएंगे कि ये वेज कटलेट है या वेज kabab है। तो चलिए, मैं तो चलिए इसे इंजॉय करने के लिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।